सो हेलो ट्रेडर्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं about Nifty, bank Nifty and fin Nifty analysis for Monday. अब अगर आपने लास्ट वीक देखा होगा तो कहीं ना कहीं मार्केट में ना बायर्स थोड़े फ्रस्ट्रेटेड दिख रहे हैं मुझे, और सेलर्स जो है ना वो ना चाहते हुए भी कहीं ना कहीं न्यूज ऐसे आ जाती है कि बायर्स डोमिनेट नहीं कर पाते और सेलर्स का डोमिनेशन हमको कंटिन्यूस दिखा। मार्केट ने अब बहुत बार यहाँ पर ट्राई कर लिया, ऊपर साइड पुल करने के लिए वॉल्यूम्स के साथ ट्राई कर लिया, ब्रेकआउट्स के साथ ट्राई कर लिया, बट कहीं ना कहीं मार्केट में negativity plus lower confidence of buyers यहाँ पर हमको देखने के लिए मिल रहा है कि मार्केट ऊपर खिंच नहीं पा रहा है। अब मंडे से जो अभी आने वाला हफ्ता है ये कहीं ना कहीं डिसाइडिंग वाला हफ्ता होने वाला है। मार्केट को या तो complete one side pull up side आ सकता है या तो complete down side pull down side आ सकता है। क्यों, कैसे, ये मैं कैसे कमेंट कर रहा हूँ, डिटेल में डिस्कस करते हैं इस वीडियो के अंदर। ओके दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं कि कल फ्राइडे था। फ्राइडे के दिन पे मार्केट अपना almost flat to negative, US market लगभग फ्लैट क्लोज हुआ है। हमारा गिफ्ट निफ्टी लगभग फ्लैट टू नेगेटिव यहाँ पर 30 पॉइंट के आसपास दिख रहा है अपने को। हो सकता है कि कल गैप डाउन खुल जाए, हो सकता है मंडे के दिन में फ्लैट ओपनिंग हो जाए हमारी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मार्केट में बायर्स आर फ्रस्ट्रेटेड, वो मैं क्यों आपको यहाँ पर समझाता हूँ। सबसे बेस्ट और प्यारा एग्जांपल बैंक निफ्टी में बनता है यहाँ पर और फिन निफ्टी में बनता है, मैं आपको दोनों में समझाता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, मार्केट ने एक अच्छा खासा मूव दिखाया ऐसा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक डाउन मूव आया, अच्छी खासी सेलिंग आई, ये पहला पुल फेल हो गया। उसके बाद गैप डाउन खुला, फिर मार्केट में बायर्स ने पुल करने की कोशिश की, फेल हो गया, फिर यहाँ पर डिप लग गया, फिर यहाँ पर पुल करने की कोशिश की, मार्केट में फेल हो गया। उसके बाद गैप डाउन खुलने के बाद ये अच्छा खासा पुल आया, ब्रेकआउट का यहाँ पर चांस बन रहा था, बट नहीं, नेक्स्ट डे पे फिर गैप डाउन खुल गया। चलो मार्केट ने एक डबल बॉटम पैटर्न बनाया, उसके बाद gap up, gap up, gap up, यहाँ पर गैप अप खुलने के बाद देखो यहाँ ट्राई हुआ, फेल, यहाँ ट्राई हुआ, फेल, गैप डाउन खुलने के बाद फिर बायर्स ने यहाँ पर ट्राई किया ऊपर खींचने के लिए, बट अगेन अपने को यहाँ पर सेल ऑफ देखने के लिए मिला। अब सेम चीज़ अगर हम लोग फिन निफ्टी में देखते हैं तो फिन निफ्टी का तो एग्जाम्पल बहुत ही ज़्यादा क्लासिक है। यहाँ पर देखिए फिन निफ्टी का ये लेवल हमको यहाँ पर दिखा कि बहुत ही अच्छा खासा अप मूव, ये गैप डाउन के साथ सेलिंग, सेलिंग, यहाँ फर्स्ट ट्राई फेल, फिर नीचे गया, फिर ट्राई किया फेल, गैप डाउन गया, फिर ऊपर गया, यहाँ पर ब्रेकआउट का चांस था फेल, फिर यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि फिर अप मूव आया, ये नेक्स्ट एंड पे नीचे आ गया, मतलब फेल हो गया। फिर गैप डाउन खुलने के बाद gap up, gap up, gap up, यहाँ पर चांस था ऊपर साइड ऐसा ब्रेकआउट देते हुए ऊपर जाए, फेल हो गया, फिर गैप डाउन खुल गया, फिर यहाँ पर देखो गैप अप खुला, यहाँ पर रिजेक्शन फेस किया, यहाँ पर देखो गैप अप खुलने के बाद, ये मोस्ट इंटरेस्टिंग पॉइंट है, गैप अप खुलने के बाद सस्टेन करने के बाद नेक्स्ट डे पे अपने को अपसाइड मोमेंटम नहीं दिखी है, ब्रेकआउट वगैरह दिखा, बट अगेन हम लोगों को यहाँ पर क्या दिखा कि भाई कल के दिन पे फ्राइडे के दिन पे गैप डाउन। अब गैप डाउन खुलने के बाद फिर यहाँ पर मार्केट ने ट्राई किया कि चलो पुल करते हैं, बायर्स ने ट्राई किया, बट वहां पर भी फेल हो गया। हमने को कहीं ना कहीं क्लोजिंग के टाइम पे एक अच्छा खासा सेलिंग। तो ये क्या है, ये कहीं ना कहीं अपने को क्लियर बता रहा है कि बॉस मार्केट में बायर्स इस लेवल्स पे हैं, बहुत सारे हैं जिन्होंने बहुत बार यहाँ पर ट्राई किया है, but each and every time sellers are dominating market, market ऊपर नहीं खिंच पा रहा, ठीक है। अब इसको अगर हम स्टोरी के हिसाब से देखते हैं, अगर मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ आपको यहाँ पर समझाता हूँ, तो देखिए ये जो लेवल थे हमारा, ये कौन सा लेवल है? ये तकरीबन लेवल है 19,300, एक मैं राउंड नंबर पकड़ता हूँ, ठीक है। मार्केट यहाँ था, अप मूव दिखाया, इस लेवल्स पे आया, ठीक है, चलो बायर बैठा हुआ है, यहाँ बायर बैठा हुआ है, बायर बैठा हुआ है, बायर बैठा हुआ है, बायर ने आकर फाइनली ये फर्स्ट अटेम्प्ट हुआ, second, third, fourth, fifth attempt पे अपने को एक अच्छी खासी रैली देखने को मिली, ठीक है। अब अच्छी खासी मोमेंटम के बाद चलो रिट्रेसमेंट के बाद इसको ऊपर जाना चाहिए था, नहीं हुआ ऐसा कुछ भी, मार्केट सीधा इस लेवल्स पे आसपास आया, ठीक है। अब यहां पर भी अगर हम देखते हैं ऐसा निफ्टी की भी अगर हम स्टोरी उठा के देखते हैं, यहां से अगर मैं ये चेक करता हूं कि भैया ये जो सेलर है क्या वो इतना ज्यादा ताकतवर है, देखो यहां से अगर वो नीचे गया तो 23 पे रोकना चाहिए था, नहीं रोक पाया, 38 पे रोकना चाहिए था, नहीं रोक पाया, 50% पे रोकना चाहिए था, 50% पे मार्केट ने इनफैक्ट सस्टेन किया है। अगर सस्टेन करता है ये एक दिन ये दूसरा दिन, तो कहीं ना कहीं नेक्स्ट डे पे ब्रेकआउट देते हुए ऊपर जाता है। बट मार्केट में यहाँ पर क्या हुआ, नेक्स्ट डे पे यहाँ पर गैप डाउन खुल गया। चलो गैप डाउन खुल गया, उसके बाद यहाँ ब्रेकआउट मिलना चाहिए था, बट नहीं, अगेन इसी ट्रेंड लाइन का रिजेक्शन लेते हुए अपने को कहीं ना कहीं सेल ऑफ देखने के लिए यहाँ पर मिल रहा है। तो मतलब ऊपर के लेवल्स पे निफ्टी की बात करें तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सेलिंग प्रेशर है, बायर्स यहाँ पर डिफीट फेस कर रहे हैं इंस्टीड इतना ऊपर अपसाइड मोमेंटम होने के बावजूद भी कि चलो यहाँ पर अगर गैप डाउन खुला है तो कहीं ना कहीं क्लोजिंग ऊपर के लेवल्स पे ऐसा ब्रेकआउट वगैरह दे देता, तो जहां पर कॉन्फिडेंस, यहाँ पर बायर्स हैं, डेफिनेटली बायर्स हैं, क्योंकि उसको नीचे उन्नीस तीन सौ तोड़ने नहीं दे रहे, बट बायर्स भी इतने ज्यादा कॉन्फिडेंट बायर नहीं है जिसके भरोसे पे हम कोई स्टॉक में इन्वेस्ट करें या ये एक्सपेक्ट करें कि चलो भाई अभी इक्कीस हजार आने वाला है, वैसा कुछ यहाँ पर सोफार मार्केट में अपने को नहीं दिख रहा है। तो कहीं ना कहीं ये चीजें ध्यान पे रखते हुए स्टार्ट करते हैं आज का एनालिसिस। एंड I hope ये पॉइंट क्लियर हो चुका है आपको कि यहाँ पर मैं क्यों बोल रहा हूँ कि buyers are completely frustrated in market और सेलर्स न चाहते हुए भी इनडायरेक्टली और डायरेक्टली यहाँ पर डोमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं और कहीं ना कहीं वो सक्सेसफुल भी यहाँ पर हो रहे हैं। अब बात करते हैं लेट्स से मंडे के दिन पे क्या प्रोबेबिलिटी, क्या हम लोगों को सोचना चाहिए, कैसे अपने को करना चाहिए। तो देखो कहीं ना कहीं इस लेवल से निफ्टी रिजेक्ट कर रहा है। ये कौन सा लेवल है? ये तकरीबन लेवल आता है 19,850, ठीक है। कल मार्केट अपना फ्लैट या गैप अप खुलता है, अब 19,850 को ब्रेक करता है तो इसका डायरेक्टली यहां पर स्टॉप नहीं, सीधा ऊपर स्टॉप आता है विच इज 20,020, और उसको ऊपर की तरफ क्रॉस करता है तो नेक्स्ट इसका रिजेक्शन लेवल है वो है 20,200। अब ध्यान रखना, इतनी बार यहाँ पर रिजेक्शन, चाहे निफ्टी, निफ्टी ने यहाँ ट्राई किया, यहाँ ट्राई किया, यहाँ ट्राई किया, अब ये चौथे अटैम्प्ट पे अगर ब्रेकआउट देता है तो मुझे नहीं लगता है कि वो इतना ईजी रुकने वाला है, अपने को फिर ट्रेंडी मार्केट अपसाइड का यहाँ पर दिखने वाला है। Same goes to down side, अगर लेट्स से कल फ्लैट या गैप डाउन खुलता है और अपने को ऐसा ब्रेकडाउन मिल जाता है, ये सपोर्ट हो गया, ये सपोर्ट हो गया, यहाँ सपोर्ट लिया, अब ये चौथी बार इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट कर रहा है तो कहीं ना कहीं ट्रेंड लाइन कमजोर हो चुका है। 19,680 this is the breakdown level जहां से फिर मार्केट ट्रेवल कर सकता है। फर्स्ट हम लोगों का सपोर्ट लेवल निकल के आता है 19,570, नेक्स्ट सपोर्ट निकल के आता है 19,490, उसके बाद जो डेड सपोर्ट है नीचे वाला 19,340। ये थोड़ा सा मैं ऊपर के लेवल से पकड़ रहा हूँ क्योंकि इसके नीचे जो है ना 19,270 से लेके 19,340 ये सपोर्ट जोन है, तो हम लोग पहले पहले निकलने की कोशिश करेंगे, एकदम डीप में जाने की जरूरत नहीं है। उसको ब्रेक कर देता है तो फिर हम लोग फिर बड़ा sell on rise, sell on rise, sell on rise यहाँ पर प्लान करते हैं, मेजर ट्रेंड चेंज हो जाएगा मार्केट के अंदर। सो फार ऊपर का ये लेवल है, नीचे का ये लेवल है, मार्केट को ब्रेक करने दो, सस्टेन करने दो। नीचे के टारगेट्स बड़े हैं, ऊपर के टारगेट्स बड़े हैं। एज ऑफ now ये लेट से एक मेजर ट्रेंड है। अब हम यहाँ खड़े हैं, ठीक है। अब हम यहाँ से जज कर रहे हैं कि बॉस या तो वो ऐसा जाएगा नीचे या तो वो ऐसा जाएगा नीचे ऊपर, ओके। तो अपने को यहाँ पे हम लोग एग्जैक्टली देखो, अगर हम 50% के हिसाब से देखते हैं, ये टॉप टू बॉटम ये हमने लगा के देखा तो वो एग्जैक्टली 50% के रिट्रेसमेंट पे खड़ा है। तो मतलब मेजर ये अपर लेवल है और ये लोअर लेवल है, हम एग्जैक्टली यहाँ मिडल पे खड़े हैं। ब्रेक करता है तो फिर हम लोग इसकी एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं, अगर ये ऊपर वाला ब्रेक करता है तो हम इसकी एक्सपेक्टेशन ओवरऑल रख सकते हैं एज एन मार्केट का मेजर ट्रेंड। फिर यहाँ से अगर ऊपर की तरफ जाता है तो सिंपल है, 23 पे नहीं रुका, 38 पे नहीं रुका, 50 पे नहीं रुका, 50 पे ट्राई किया रुकने के लिए नहीं रुक पाया, 6.8 लेवल यहाँ पर ब्रेक कर दिया, तो कहीं ना कहीं फिर वो ऊपर इनके लिए खतरा बन जाएगा। अगर यहाँ से रिजेक्ट कर देता है और नीचे का ब्रेकडाउन दे देता है, मतलब यहाँ पर उसने ब्रेकडाउन दे दिया ऐसा, तो सिंपल है 50% पे कहीं कहीं ना कहीं इसने ट्राई किया ऊपर जाने के लिए, बट यहीं पे रिजेक्ट फेस करते हुए नीचे की तरफ आया। अब मार्केट फिर नीचे की तरफ जाने की यहाँ पर प्रोबेबिलिटी यहाँ पर दिखा रहा है। सिंपल बात करेंगे हम बैंक निफ्टी का, तो बैंक निफ्टी का मेजर लेवल कौन सा है? तो बैंक निफ्टी का मेजर लेवल यहाँ पर है, जो लेवल है अपना 44,740, ठीक है। अब बाय the way जैसे टेलीग्राम के ऊपर मैं कमेंट करते रहता हूँ कि देखो अगर आप ध्यान दोगे, मेरे कमेंट्स के ऊपर ध्यान दोगे और उसको अपने ट्रेडिंग के अंदर लाओगे तो डेफिनेटली आप गलत ट्रेड में बैठना बंद कर दोगे। मेरे जो कमेंट्स होते हैं वो स्पेसिफिक, ऐसा नहीं बोलूंगा कि यहाँ से बाय कर लो यहाँ से सेल कर लो, नहीं, एक काइंड ऑफ आपको overall major trend major view समझाने की मैं कोशिश करता हूं। चाहे कभी भी देख लो, अब जब भी मुझे क्लैरिटी आ जाती है कि हाँ बॉस अब यहां से अगर ऐसा, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, कल मैंने कमेंट किया हुआ था फ्राइडे के दिन पे कि ऑलमोस्ट मार्केट यहां चल रहा था, ठीक है। अब मैंने ये कमेंट किया था कि निफ्टी और सेंसेक्स, कल सेंसेक्स की एक्सपायरी थी, निफ्टी और सेंसेक्स जब तक अपना बॉटम नहीं तोड़ता है तब तक आपको यहां पर सेलिंग के हिसाब से नहीं देखना है। और अगर बैंक निफ्टी, जो ये रूल है जो ये मैं कमेंट करता हूं, बैंक निफ्टी के ऊपर भले ही वो अगर लो ब्रेक करता है तो इतना ज्यादा परफॉर्म नहीं करेगा। तो मार्केट ने एग्जैक्टली वैसे किया, ये फर्स्ट कैंडल बनने के बाद यहां पर देखो लो टूटा और फिर ये अपसाइड मोमेंटम। तो अगर आपने ये बात सुनी होती तो आप यहां पर सेलिंग नहीं करते और फंसते नहीं। तो ये आपको मैं ट्राई करता हूं, मैं अपने तरीके से चीजें समझाऊं और आप गलत ट्रेड में ना बैठो और अपने हिसाब से दिमाग देखो। मैं अगर एग्जैक्टली आपको बोलूंगा बाय कर दो सेल कर दो, तो ये कहीं ना कहीं मैं आपको अपने ऊपर डिपेंड करवा रहा हूं, वो मुझे बिल्कुल नहीं करना। That is that is also not legal. ये मैं उस चीज का ऑथोराइज पर्सन नहीं हूं, तो मैं वो कर भी नहीं सकता हूं, ना ही मुझे इंटरेस्ट है। मैं आपको सिखाते रहता हूं कि देखो मुझे ये व्यू पॉइंट लग रहा है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, एक आइडिया कंस्ट्रक्ट करना है कि चलो बॉस अगर मेरे को ऐसा लग रहा है और आपका भी व्यू पॉइंट सेम मैच हो रहा है तो कहीं ना कहीं फिर अपने को बाय साइड देखना है। तो आपने फिर ये ब्रेकआउट के हिसाब से देखा, ऊपर का मूव पकड़ लिया, फिर नीचे की तरफ आता है तो अगर कंटिन्यू होता है तो सेलिंग के हिसाब से हम देख सकते हैं। I hope the point is clear जो मैं यहाँ पर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो टेलीग्राम चैनल पर नहीं हो, that is absolutely free, photo flash और होगा, ज्वाइन हो जाइए स्कैन करते हुए, या डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आपके ही काम की चीज मैं यहाँ पर पोस्ट करते रहता हूँ विदाउट प्रमोटिंग एनी कोर्सेज और कुछ भी पेड सर्विस वगैरह हम लोग नहीं चलाते और ना ही प्रमोट करते हैं। ओके, अब बात करते हैं बैंक निफ्टी के ऊपर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये है इंपॉर्टेंट लेवल 44,740, क्लोज हुआ है लगभग हमारा 44,220। अब जब तक इन लेवल्स को क्रॉस नहीं करता है तब तक बायर्स का कॉन्फिडेंस लो रहेगा। अगर आप अज्यूम करते हैं कि लेट्स से आपने इस ब्रेकआउट के ऊपर काम किया, मतलब समवॉट 44,350 या 360 के आसपास आपने प्लान किया बाय करने के लिए, तो यहां से 200-300 पॉइंट ऊपर आना थोड़ा सा मुश्किल है। कॉन्फिडेंस बाइंग कहाँ आती है? यहाँ। इसको क्रॉस करता है तो नेक्स्ट अपना हम लोगों का यहाँ पर स्टॉप बैठता है, वो बैठता है forty five thousand twenty. उसके बाद वाला नेक्स्ट स्टॉप बैठता है forty five thousand three hundred. और ये टॉप वाला जो अपना लेवल है वो बहुत ज़्यादा ऊपर है, उसको हम लोग एज ऑफ now consider यहाँ पर नहीं करना है। Okay, I hope the point is clear. Sorry, मैंने कुछ मिस्टेक की है। 45,020 यहाँ आएगा और 45,300 यहाँ आएगा। ऑलमोस्ट यहाँ से मैं हज़ार पॉइंट ऊपर की बात कर रहा हूँ, उसके ऊपर वाले यहाँ पर मुझे बात एज ऑफ now नहीं करनी क्योंकि वो लॉजिकल नहीं रहेगा फॉर इंट्राडे। बात करते हैं अगर let's say top sorry bottom to top मैंने यहाँ पर फिबोनाची ड्रॉ किया। अब अगर ये बायर पावरफुल है 23, 38, 50, अब 50 पे खड़ा है वो लगभग। और मैंने आपको लास्ट थर्सडे के थर्सडे के दिन पे एनालिसिस में मैंने आपको बताया था कि सेलिंग करना है बैंक निफ्टी में तो 44,140 को ब्रेक होना चाहिए। तो आज भी मेरा वही कमेंट यहाँ पर रहेगा, 44,140 को ब्रेक करता है तो फर्स्ट हम लोगों का यहाँ पर लेवल आके बैठता है 43,990 और उसके बाद यहाँ पर नीचे वाला है 43,830। अब 43,830 को ब्रेक करता है तो डायरेक्टली 43,400 का नेक्स्ट सपोर्ट आके बैठता है। तो इसको बहुत ज़्यादा क्रूशल मानना इस लेवल्स के आसपास। यहाँ पर भी अगर हम कंपेयर करके देखते हैं टॉप टू बॉटम, यहाँ पर मैंने कंपेयर करके देखा तो इसको पहले मैं एक काम करता हूँ, हटा देता हूँ और यहाँ दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए अब यहाँ पर क्या हो रहा है, मार्केट ने एक यहाँ पर डाउन ट्रेंड स्टार्ट किया, ठीक है। ऑलमोस्ट कब स्टार्ट किया था, लगभग सितंबर महीने से यहाँ पर वो मार्केट नीचे आया। अब लगभग सितंबर खत्म हो गया, हो गया, आधा अक्टूबर खत्म हो गया, फिर भी मार्केट उछल नहीं पा रहा है। इनफैक्ट 38.2% को भी क्रॉस नहीं कर पा रहा है। तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा कि सेलिंग प्रेशर कितना है। ये सेलिंग प्रेशर तब टूटेगा जब ये वाला लेवल टूटेगा, which is 44,740। Simple, I hope the point is clear. बात करते हैं फिन निफ्टी की। अब फिन निफ्टी का जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो लेवल है ना, अब ये तगड़ा लेवल हो चुका है फिन निफ्टी का। यहाँ पर अगर मैं थोड़ा सा इसको मैं ऊपर की तरफ खींच लूँ ऐसा और इसको थोड़ा ये ऐसा कर दे, ठीक है। अब फिन निफ्टी का कौन सा लेवल है ये 19,960, ठीक है। कल फ्लैट खुला, गैप अप खुला, 19,960 को ऐसा ब्रेक कर देता है, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पर एक्सपेक्ट करना है कि हाँ भैया ये 20,050 के आसपास यहाँ पर आ सकता है। उसके बाद इसका 20,280 का लेवल है जो कि यहाँ पर आता है, वो बाद में देखेंगे क्योंकि अभी यहाँ से ऑलमोस्ट 500 पॉइंट ऊपर के बात करने की कोई लॉजिक नहीं बनती है। सिंपल 19960 को ब्रेक करता है तो अपने कोई कॉन्फिडेंट बाइंग्स का यहाँ पर लाइक एक्शन ले सकते हैं हम लोग। 20,050 का यहाँ पर हाई प्रोबेबिलिटी है, मार्केट एक रिजेक्शन की तरफ फेस कर सकता है और हम लोगों का वो टारगेट बन सकता है। बात करते हैं अगर हम सेलिंग के लिए, तो देखो अगर हम बात करें यहाँ पर ये बायर के स्टेटस के लिए, तो देखो उसने 23 पे कुछ एक्शन नहीं दिखाया, 38 पे नहीं दिखाया, हो सकता है 50 पे दिखाया, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर फिन निफ्टी में थोड़ा सा सेफ प्ले करेंगे। सेफ प्ले कब करेंगे, जब हम लोगों का यहाँ पर ये, ये मिडल वाला पार्ट टूटेगा, मतलब 19,730 इसको ब्रेक करता है तो हम लोगों का पहला यहाँ पर जो सपोर्ट लेवल बैठता है वो बैठता है 19,660, उसके बाद वाला सपोर्ट बैठता है 19,580 का। अब यहाँ पर क्या है एग्जैक्टली मैं यहाँ पर आपको समझा देता हूँ सिंपल। देखो ये लोअर जोन है, ठीक है, और ये है अपर जोन जो हमने यहाँ पर मार्क किया हुआ है। अब यहाँ पर मार्केट खड़ा हुआ है इस लेवल्स पे। अब अज्यूम करते हैं कि मार्केट को ऊपर की तरफ यहाँ से जाना है, तो अगर ऊपर की तरफ जाना है तो मार्केट यहाँ पर क्या करेगा, रिजेक्शन दिखाते हुए वीक बायर्स को यहाँ पर एग्जिट करवा देगा, बराबर। अब वो जो थिंकिंग है, ये वाली जो थिंकिंग है वो 50% तक एप्लीकेबल होगा कि चलो बॉस यहाँ से मार्केट ऊपर गया, 23 पे नहीं रुका, वीक बायर्स को निकालने का है, 38 पे नहीं रुका, 50% पे तो रुकना ही रुकना चाहिए। अगर वो 50 परसेंट पे नहीं रुक रहा है तो कहीं ना कहीं बायर्स के कंट्रोल में है ही नहीं है, बायर्स के कंट्रोल में नहीं है। तो इसलिए हम यहाँ पर प्लान कर रहे हैं कि 19,730 के नीचे निकलता है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सेलर्स आर डोमिनेटिंग, बायर्स यहाँ पर खत्म हो चुके हैं। तो इसलिए यहाँ पर हम फिर sell on rise, sell on rise करते हुए पहला आप लोगों का जो लेवल बैठता है वो बैठता है 19,660, उसके बाद वाला जो लेवल बैठता है नीचे वाला बॉटम विच इज 19,580 का। आई होप वीडियो में आपको कंप्लीटली क्लैरिटी, मेरा स्टेट ऑफ माइंड क्या है, मैं मार्केट को कैसे देख रहा हूँ। जैसे कि मैं आपको हर बार बताता हूँ कि गैप अप खुलने का चांस है या मेरा व्यू पॉइंट क्या है, तो मैं इसमें समराइज में आपको यही कहूँगा कहीं ना कहीं बायर्स प्रेशर में है, सेलर्स डोमिनेट कर रहे हैं। सेलर्स का डोमिनेंस सिर्फ और सिर्फ ऊपर के लेवल्स ब्रेक करने के बाद ही खत्म होने वाला है। जब तक ये ऊपर के लेवल्स ब्रेक नहीं होते हैं तब तक यहाँ पर बायर्स कुछ नहीं कर पाएंगे। तब तक हो सकता है या तो मेजर सेलिंग आ जाए, ये मेरा स्टेट ऑफ माइंड है, या तो फिर sideways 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 करते हुए आपका फिर अगला हफ्ता भी जो है आने वाला, जो कि मिडिल वाला हफ्ता होगा, उसके बाद वाले हफ्ते में हम लोगों को मंथली एक्सपायरी देखने को मिलेगी। तो फिर वो या तो साइडवेज, मतलब व्यू पॉइंट ओवरऑल क्या हुआ यहाँ पर साइडवेज टू बेरिश बोल सकते हो आप, ठीक है। बेरिश भी तो फिर वो मेजर बेरिश हो जाएगा क्योंकि बहुत बार यहाँ पर टेस्टिंग हो चुकी है। ध्यान रखो, ये किसी भी चार्ट को उठा के देखो, चाहे वो निफ्टी हो चाहे वो बैंक निफ्टी हो, यहाँ पर बहुत बार ये लेवल्स की टेस्टिंग हो चुकी है। अगर वो बेरिश बनता है, गिरता है और इन लेवल्स को ब्रेक करता है तो फिर नेक्स्ट जो उसके स्टॉप्स है ना वो काफ़ी नीचे की तरफ है, क्योंकि उसमें मोमेंटम पहले की तरफ ऐसे आया हुआ है। तो कहीं ना कहीं फिर जो फॉल भी आएगा वो डोमिनो इफेक्ट यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा मिलेगा डेफिनेटली। और इनफैक्ट जब बाइंग ऐसे हो रही है तो सेलिंग उससे डबल स्पीड में होती है जब भी बुकिंग होती है। तो यहाँ पर ये नर्व सिस्टम में आप बोल सकते हो निफ्टी का, अगर ये ब्रेक हो जाता है तो एक बहुत तगड़ा डाउन साइड मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है मार्केट के अंदर। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching, will see you in the next video.